हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ECS France T10 2024 की 25वें मैच के बारे में, सीरीज के, ठीक है। यह मैच खेला जाएगा Paris Zalmi versus DRX के बीच। मैच की टाइमिंग है 9 बजे स्टार्ट होएगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट 19 अप्रैल 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। अभी तक इस टूर्नामेंट में बारिश हुई नहीं है, तो अभी भी बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो DRX export cricket club DRX में मैच खेले जा रहे हैं, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता है, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए, ठीक है। एवरेज स्कोर देखें तो एवरेज स्कोर 120 से लेकर 130 का बनता है। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें सीजन में तो 22 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से 13 मैच जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और 8 मैच जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने, यानी बैटिंग फर्स्ट वाले को यहाँ पर एडवांटेज है, इसीलिए आपको बैटिंग फर्स्ट के फेवर में टीम बनानी है, ठीक है। पहले बात करते हैं डेरिक्स की, तो डेरिक्स के इस टूर्नामेंट में 3 मैच हुआ है, जिसमें से 3 के 3 मैच जीती है और एक मैच इनका लाइव चल रहा है, ठीक है। तो उसकी अपडेट हम आपको टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे कि किस प्लेयर ने कैसी परफॉर्मेंस करी है, ठीक है। इसीलिए टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना, वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में सही से जानकारी हो जाए। पहले बात करते हैं अपन लास्ट मैच के प्लेइंग 11 के हिसाब से हमने प्लेयर को सेट कर रखा है। तो पहला प्लेयर हमजा नियाज, जिसने इस टूर्नामेंट में 3 मैच में संतानवे रन बनाए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो बयालीस मैच में 946 रन है, 24 की एवरेज से। तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, साथ के साथ अपन टीम भी बनाते हुए चलेंगे ताकि आपको कॉम्बिनेशन के बारे में सही से जानकारी हो जाए, ठीक है। यहाँ से अपन हमजा नियाज को सेलेक्ट कर लेते हैं, सिलेक्शन भी इसका आई है तो मस्ट पिक प्लेयर है। इसके बाद है अहमद नबी, जिसने 3 मैच में 62 रन बनाए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो 47 मैच में 1147 रन है, 27 की एवरेज से 5 ओवर की गेंदबाजी करवाई, 3 विकेट लिए। यह भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप इसको चेजिंग कर रही हो जब टीम इसके, तब आप ट्राई करना। फर्स्ट बैटिंग में आप इसको ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। उसकी वजह यह है कि फर्स्ट बैटिंग में ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाता, चेजिंग में आप इसके ऊपर रिस्क ले सकते हो, ठीक है। इसका सिलेक्शन देखें तो फिलहाल अपन सेलेक्ट करेंगे कोई 83% इसका सिलेक्शन है। टॉस अपडेट के बाद फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। बात करते हैं नेक्स्ट प्लेयर मोहम्मद नासिर की, जिसने इस टूर्नामेंट के 3 मैच में 62 रन बनाए, 1 ओवर की गेंदबाजी करी, 1 विकेट लिया है, ठीक है। और जो लास्ट मैच था उसमें इसने अच्छी अर्धशतक की पारी खेली थी, जिस मैच में हमने इसको कैप्टन दिया था, तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस करा। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो 38 मैच में 1132 रन है, 41 के शानदार एवरेज से t10 में इसने रन बनाए। 15 ओवर की गेंदबाजी करी, 9 विकेट लिया, यानी बहुत शानदार परफॉर्मेंस है और बैट्समैन बहुत अच्छा खासा है, ठीक है, अच्छी स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है। सिलेक्शन देखोगे तो 79% इसका सिलेक्शन है, ठीक है। इसके बाद है मोहम्मद रफ़ा, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है। 3 मैच में 73 रन बनाया, 2 ओवर की गेंदबाजी करी, 1 विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे इसका t10 में तो 27 मैच में 350 रन है, 25 की एवरेज से 15 ओवर की गेंदबाजी करी, 8 विकेट लिए। एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और आपको इसको भी ट्राई करना पड़ेगा, अच्छा खासा सिलेक्शन है इसका और लोग इसको कैप्टन भी बनाएंगे, लेकिन अपन कैप्टन वाइस कैप्टन से नहीं देंगे, सेलेक्ट करेंगे खाली।
इसके बाद है कामरान अहमद जाई, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में पैंतीस रन बनाए, छः ओवर की गेंदबाजी करी, चार विकेट लिए। मेन प्लेयर है इस टीम का, कंफर्म दो ओवरों की गेंदबाजी करवाएगा। जो आज के दिन का इनों का पहला मैच हुआ था तो लोगों ने इसको सेलेक्ट ही नहीं करा था कामरान अहमद जाई ने, लेकिन अपन ने इसको लिया था और इसने 133 पॉइंट दिलाए थे, ठीक है। तीन विकेट लेके गया था और साथ ही उनतीस रन की अच्छी खासी पारी खेली थी। तो एक मस्ट पिक प्लेयर है, बैटिंग से भी बढ़िया कंट्रीब्यूट करता है और बॉलिंग कंफर्म दो ओवरों की कराएगा और विकेट टेकर गेंदबाज है। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे पैंतालीस मैच में चौपन ओवर पच्चीस विकेट है, तीन सौ उन्नीस रन बनाए। तो यह भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। सिलेक्शन अभी भी कुछ ज़्यादा हाई नहीं है, पैंतालीस परसेंट इसका सिलेक्शन है। और लास्ट मैच में आप परफॉर्मेंस देख ही सकते हो, इसकी एक सौ अड़तीस पॉइंट दिलाए थे और हमने इसको सेलेक्ट करा था, बीस परसेंट इसका सिलेक्शन था उस समय, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर ये भी है। इसके बाद है मोहम्मद साजेब, जिसने तीन मैच में दो ओवर की गेंदबाजी करवाई, दो विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे t10 का बारह मैच में एटी नाइन रन है, सत्रह की एवरेज से बारह ओवर की गेंदबाजी करवाई, ग्यारह विकेट लिए। तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं है, सॉरी गलत है, इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं है, खाली बैटिंग पोजीशन नीचे और बॉलिंग भी कंफर्म नहीं डाल रहा, तो अपन इसको ट्राई नहीं करेंगे। इसके बाद है तबीज़ भाटी, ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि कंफर्म दो ओवरों की गेंदबाजी प्रोवाइड करवाएगा और एक विकेट टेकर गेंदबाज है। अभी तक अच्छे खासे विकेट लेके नहीं गया, हर मैच में लगभग एक विकेट लेके जाता है, लेकिन गुच्छे में विकेट लेके नहीं गया है, तो कभी भी गुच्छे में विकेट ले सकता है। इस टूर्नामेंट के तीन मैच में छः ओवर की गेंदबाजी करिए, तीन विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें बयालीस मैच में अस्सी ओवर छप्पन विकेट है, तो ओवरऑल रिकॉर्ड बहुत शानदार है। और बॉलिंग डाल रहा है तो वैसे भी अपने लिए इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन देखोगे तो पचास परसेंट इसका सिलेक्शन है। इसके बाद है अमर जाहिर, जिसने इस टूर्नामेंट में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी है, खाली विकेट कीपिंग करता है और विकेट कीपिंग अच्छी कर लेता है, लेकिन कोई दूसरा प्लेयर है भी नहीं तो अपन वैसे भी इसी को सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा कोई दूसरा प्लेयर खेलेगा जिसका बैटिंग ऑर्डर ऊपर हो तो अपन उसको ट्राई करेंगे, ठीक है। इसके बाद है वाहिद अब्दुल, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में पाँच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए, कंफर्म दो ओवरों की गेंदबाजी प्रोवाइड करवाएगा, यह भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखो कि बयालीस मैच में सतहत्तर ओवर उनतीस विकेट है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ये भी है। सिलेक्शन आप देख ही सकते हो इसका एटी वन परसेंट है, ठीक है। इसके बाद है उस्मान खान, तीन मैच में अड़तीस रन बनाए, छः ओवर की गेंदबाजी करी, दो विकेट लिए, अच्छा खासा बॉलर है, बॉलिंग कंफर्म करा रहा है, तो ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में अपन इसको रोटेट करेंगे, ठीक है। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो ओवरऑल रिकॉर्ड चौंतीस मैच में दो सौ चौपन रन, अट्ठारह की एवरेज से पचास ओवर की गेंदबाजी करी है, तीस विकेट लिए, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको इग्नोर नहीं करना है आपको, ठीक है। अगर आप इसको लेना चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन आप इसको सेलेक्ट कब करोगे जब इसकी टीम की पहले बल्लेबाजी हो, ठीक है, तो अपन इसको सेलेक्ट करेंगे, वरना इसको ड्रॉप कर देंगे अपन, ठीक है। इसके बाद है अब्दुल रहमान अहमद जाई, जिसने लास्ट मैच खेला था जिसमें दो ओवर की गेंदबाजी करवाई, एक विकेट लिया, तो यह भी आपको गेंदबाजी प्रोवाइड करवा सकता है। तो अगर आपको इसको ड्रॉप लेना है तो आप किसको ड्रॉप कर सकते हो यहाँ से, मोहम्मद रफ़ाई को, क्योंकि खाली मोहम्मद रफ़ाई बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर रहा है और बैटिंग पोजीशन इसकी नीचे है, तो जब इसकी टीम चेजिंग करेगी तो इसके पास बैटिंग का मौका कम रहेगा कि बैटिंग आवे, तो अपन यहाँ से अब्दुल रहम जाई को ले लेंगे। अगर इसकी टीम की पहले बॉलिंग होएगी तो अपन इसको अहमद जाई को ले लेंगे, ठीक है।
इसका ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें, चौदह मैच में बाईस ओवर ग्यारह विकेट है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ये भी है, लेकिन खूब सारे बॉलर हो जाएंगे तो अपन फाइनल टीम में सब एडजस्ट करके आपको प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। बात करते हैं बेंच की, तो बेंच पर खूब सारे प्लेयर हैं इनके, कोई भी प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टैट्स हम आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे। बात करते हैं दूसरी टीम पेरिस जाइमी की, जिसने इस टूर्नामेंट में चार मैच खेले हैं और एक भी मैच अभी तक जीती नहीं है। लास्ट मैच हुआ है वो भी यह टीम हार चुकी है, ठीक है। इन्हों की तरफ से लास्ट मैच के प्लेइंग इलेवन के हिसाब से हमने प्लेयर को सेट करा है। लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन बैटिंग ओपनिंग करना आया था दाऊद अहमद जाई और कमल पटेल। पहले बात करते हैं दाऊद अहमद जाई की, दो मैच में मात्र बारह रन बनाए इस टूर्नामेंट में। ओवरऑल रिकॉर्ड डोमेस्टिक का है जिसमें सिक्सटी एट रन बनाए, चौंतीस की एवरेज, तो ठीक ठाक रिकॉर्ड है। इस टूर्नामेंट में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर रहा और सामने गेंदबाजी अच्छी है, तो इन दोनों प्लेयरों को आपको ट्राई नहीं करना है। कमल पटेल की बात करें, दो मैच में बाईस रन है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें टी ट्वेंटी का, जिसमें छः मैच में तिरानवे रन बनाए, उन्नीस की एवरेज से, पंद्रह की एवरेज से उन्नीस ओवर की गेंदबाजी करी, पाँच विकेट लिए। इसके बाद कुर्राम शहजाद छः मैच में सिक्सटी सेवन रन बनाए। ओवरऑल रिकॉर्ड डोमेस्टिक t10 का है जिसमें छः मैच में छियालीस रन है। तो तीनों प्लेयर ही कुछ खासा नहीं है। पहला इनों का मेन प्लेयर है नुमान अमजद, जो इस मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का बहुत बढ़िया चॉइस है। चार मैच में एक सौ अड़तीस रन बनाए, छः ओवर की गेंदबाजी करिए, तीन विकेट लिए, बहुत बढ़िया बॉलिंग करवाता है और आपको कंपलसरी आपको सभी टीमों में डालना पड़ेगा। सिलेक्शन आप देख ही सकते हो, सिलेक्शन पंचानवे परसेंट है, ठीक है। इसके बाद है साफ़ी फैजल, जिसने चार मैच में बारह रन बनाया, तीन ओवर की गेंदबाजी करी, दो विकेट लिए, बॉलिंग कम करा रहा है, लेकिन ग्रैंड लीग में आप कुछ टीमों में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद है सुलेमान खान, चार मैच में तिरपन रन है, छः ओवर की गेंदबाजी है, तीन विकेट, बैटिंग बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है और एक मस्ट पिक प्लेयर है, सिलेक्शन इकहत्तर परसेंट है, ठीक है। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड डोमेस्टिक का था, आठ मैच में एक सौ छब्बीस रन है, इक्कीस की एवरेज से दस ओवर की गेंदबाजी करवाई है और दस विकेट लिए, ठीक है। इसके बाद है रजा हसन, जिसने चार मैच में तेईस रन बनाए, पाँच ओवर की गेंदबाजी करी है, दो विकेट लिए, ओवरऑल डोमेस्टिक का रिकॉर्ड है, चार मैच में एक सौ छब्बीस रन इकतीस की एवरेज से बना है। उसके बाद है कुरैशी राजुल्ला, जिसने चार मैच में इधर चार ओवर है, ठीक है। लास्ट मैच का हमने ओवर नहीं लिखा, इसका चार ओवर है और इसका ओवर चल रहा था इसलिए हमने लिखा नहीं, तीन विकेट लेके गया था, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है और आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। सिलेक्शन देखोगे तो सिलेक्शन इसका हाई है, ठीक है, उनपचास परसेंट। इसके बाद इंसान जावेद, जिसने चार मैच में इकतीस रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड डोमेस्टिक का है जिसमें दो सौ इक्कीस रन बनाए बाईस की एवरेज से। इसके बाद है अफजल गुलजार, जिसने चार मैच में पाँच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए विकेटलेस गया है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखे दस मैच में बाईस विकेट है, ठीक है। बॉलिंग आपको हर मैच में दो ओवर की करा के देगा, तो ग्रैंड लीग में आप इसको ट्राई कर सकते हो। सिलेक्शन मात्र तेईस परसेंट है। इसके बाद है अली हसन, जिसने दो मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड देखे तो एक मैच में चार ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट है। तो जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर सभी के बारे में बता दिया। अब लास्ट प्लेयर अपन ट्राई कर सकते हैं यहाँ से रजा हसन को, या फिर आप यहाँ से उस्मान खान को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। लेकिन यह खाली डेमो टीम है, फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर हम प्रोवाइड करवाएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जावे। इसके अलावा नाइट में West Indies T ten blast चलता है सेंट लूसिया, तो उसके भी हम वीडियो प्रोवाइड करवाते हैं, तो उसमें भी आपको हेल्प मिल सकती है, ठीक है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, तो कैप्टनसी का इसमें नुमान अमजद एक अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा हमजा नियाज, इसके अलावा नासिर, ये तीन प्लेयर को आपको कैप्टन रखना है। और वाइस कैप्टनसी के दावेदार बताऊं तो आप उस्मान खान को ट्राई कर सकते हो, कामरान अहमद जाई भी एक अच्छा पिक है, मोहम्मद रफ़ाई को भी ट्राई कर सकते हो, सुलेमान खान और तबीज़ भाटी को इस मैच में इग्नोर मत करना, अच्छे खासे गुच्छे में विकेट ले जा सकता है। तो मोहम्मद नासिर और तबीज़ भाटी को कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, या खाली डेमो टीम में फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना इस मैच की फाइनल टीम के लिए। धन्यवाद।